ओम शांति। आज 30 जुलाई 2021 है। आज के दिन हम फॉर्मूला लेंगे, निर्भयता का आधार सत्यता है। जितना जितना हम अपने सत्य स्वरूप को पहचानते हैं, सत्यता की स्थिति में स्थित होते हैं, उतना उतना हम निर्भय बनते जाते हैं। भय हमारे जीवन से निकलती जाती है। तो इस फॉर्मूला को हम आज अभ्यास करके देखें। सुनते हैं आज का Slogan, समस्या स्वरूप बनने के बजाय समस्या को मिटाने वाले समाधान स्वरूप बनो। समस्या को मिटाने के लिए पहले हम ये जान लें कि समस्या का मूल कारण क्या है, रूट कॉज क्या है। बाबा ने एक अव्यक्त मुरली में कहा हुआ है कि जो समस्याएं हमारे सामने आते हैं वो समस्याओं का मूल कारण है आत्मा के अंदर की कमजोरियां। चाहे वो व्यक्ति के द्वारा समस्या हो, चाहे वो सर्कमस्टेंसेस के द्वारा समस्या हो, वास्तव में जो हमने अपने अंदर जो कमी कमज़ोरी रची है वही हमारी रचना ही समस्या का मूल आधार है। जिसके अंदर कमी कमज़ोरी है उसके सामने यदि समस्या आती है तो वो समस्या उस पर वार करती है। लेकिन जिन्होंने अपने अंदर की कमी कमज़ोरी को मिटा दिया है, उस पर विजय प्राप्त की है, तो समस्या आएगी परंतु वो समस्या उस पर वार नहीं कर पाएंगी, बल्कि वो समस्या समाधान स्वरूप बन करके अनुभवी बना करके जाएंगे। क्योंकि समस्या का काम है आना, जीवन में अनुभवी बना के जाना, हमारे जीवन में हमको ही शक्तिशाली बनाना, यही समस्या का काम है। किंतु जिसके अंदर कमी कमज़ोरी है वो राई जैसी छोटी सी समस्या को भी सोच सोच करके बड़ा सा पहाड़ जैसा बना देता है। लेकिन जिनके अंदर कमी कमज़ोरी नहीं है वो समस्या कितनी भी बड़ी क्यों ना आई, लेकिन वो उसको ख़त्म कर देंगी। इसलिए अपने अंदर की कमी कमज़ोरियों को समाप्त करना आवश्यक है यदि मुझे अपनी समस्या को मिटाना है तो। तो उसके लिए बहुत सहज उपाय यही है कि मुझे अपने मन, बुद्धि और अपने वचन और कर्मों को बाबा की सेवा में फुल बिजी रखना होगा। क्योंकि जितना जितना हम कमी कमज़ोरी के बारे में, समस्या के बारे में सोचते रहेंगे, उतना उतना हम बढ़ाते जाएंगे। तो हम अपने मन बुद्धि को बाबा की सेवा में लगाएं, उसके बारे में सोचें, ताकि अपनी कमी कमज़ोरी अंदर ही अंदर समाप्त होती जाए और समस्या का समाधान स्वरूप बन जाए।
ओम शांति।